अब यहाँ पे क्या है कि हमने नॉर्मली if का फॉर्मूला लगाया और इस फॉर्मूला लगाने के बाद आप देख सकते हैं कि इसको सिंपलाइज हमने यहाँ पे INC के थ्रू कर दिया, और जैसे कि हमने पुराने टॉपिक में हमने सिंपलाइज करने के लिए जस्ट कॉपी पेस्ट किया, बट प्रॉब्लम वही है कि सिर्फ इसी सीट पे चलेगा, किसी और सीट पे नहीं, और रेफरेंस भी हमारा पहले से लगेगा, जहां लग रहा है उससे पहले लगेगा। तो इसको सॉल्व किया जा सकता है। इसके लिए आपको लैम्डा फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, लैम्डा फॉर्मूला, ठीक है। तो लैम्डा फॉर्मूला लगाया, लैम्डा फॉर्मूले के अंदर हमने लिया सेल्स, एस ले लीजिए, एस फॉर सेल्स, और यहां पे कंडीशन दीजिए कि if S is less than equal to 40 तो क्या हो जाए 500। Okay, if S is less than equal to 80 तो यहां देखिए 1000। Then if S is less than equal to 100 तो 1500 दिखे। फिर if S is less than greater than, not less than, greater than 1000 तो यहाँ देखिए 2000। एंटर मारिए, रिजल्ट कुछ नहीं आया। क्या बोल रहे सर?
सर ये 2000 क्यों लिखा?
अच्छा 5000 कर देते हैं, चलिए ठीक है। पर रिजल्ट तो कुछ नहीं आया। जैसे कि मैंने बताया कि ये रिजल्ट कब आएगा, जब इसको हम डिफाइन नेम में डालेंगे तब जाके सही वर्क करेगा। तो डिफाइन नेम में हम जाते हैं और डिफाइन नेम में यहाँ हम INC_2 का नाम देते हैं और सेम यहाँ पे हम डालते हैं फॉर्मूलाज, then okay करते हैं। अब यहाँ पे मुझे INC_2 देना है और इसके अंदर हम यस, अब यहाँ पे सेल्स लिखता था, सेल्स पूरा शो होता, इसको सिलेक्ट करें। अब इस सेम सीट पे या किसी और सीट पे, जैसे मान लीजिए कि यहाँ सेल्स हमारा 65 है और मैं यहाँ भी INC formula 2 लगा के अपनी वैल्यू को सेट करेंगे तो रिजल्ट उसी के अकॉर्डिंग आएगा। ये थी फॉर्मूला सिंपलाइजेशन।